जय हिंद दोस्तों, A24 education के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Indian Army के न्यू NOTIFICATION RECRUITMENT के बारे में। हेडक्वार्टर SOUTH WESTERN COMMAND से आपका ये NOTIFICATION है वो यहाँ पे रहने वाला है। यह NOTIFICATION आपके एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिश हो गया है। ग्रुप सी से इसमें आपकी पोस्ट है वो यहाँ पे रहने वाली है, जिसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट है वो यहाँ पे ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। हम बात करेंगे इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो यहाँ पे रहने वाला है, क्या इसका selection process है वो यहाँ पे रहने वाला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, जिससे कि आपको आने वाली हर अपडेट ऐसे ही मिलती रहे। चलो हम बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो यहाँ पे रहने वाला है। इसमें आपकी चौकीदार की जो पोस्ट रहेंगी, नो पोस्ट है वो यहाँ पे रहने वाली है, जिसमें आपका जो पे मैट्रिक रहेगा लेवल फर्स्ट का रहेगा। इसमें आपकी एज क्राइटेरिया रहेगा वो अठारह से पच्चीस ईयर रहने वाला है। इसमें सिंपली आप टेंथ पास यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे कुक की पोस्ट के लिए, जिसमें आपकी टोटल दो पोस्ट रहने वाली है। इसमें आपका जो पे मैट्रिक रहेगा लेवल टू और वन का, इसमें आपका पे मैट्रिक वो यहाँ पे रहने वाला है। इसमें आपकी एज लिमिट अठारह से पच्चीस ईयर रहने वाली है। इसमें सिंपली आपका टेंथ पास होना ज़रूरी है, साथ ही आपको कुकिंग का नॉलेज भी होना ज़रूरी है। आगे हम बात करते हैं एलडीसी की पोस्ट के लिए, जिसमें आपकी जो पोस्ट रहेंगी वो एक पोस्ट रहने वाली है। इसमें आपका जो पे मैट्रिक रहेगा लेवल सेकंड का रहने वाला है। इसमें आपका एज क्राइटेरिया वो अठारह से पच्चीस ईयर रहने वाला है। साथ ही इसमें आपका ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। आपकी जो इंग्लिश टाइपिंग स्पीड रहेगी वो पैंतीस वर्ड पर मिनट रहने वाली है और हिंदी टाइपिंग स्पीड यहाँ पे तीस वर्ड पर मिनट रहने वाली है। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे सफाई वाली के लिए, जिसमें आपकी जो पोस्ट रहेंगी तीन पोस्ट रहने वाली है। इसमें आपका जो पे मैट्रिक रहेगा लेवल फर्स्ट का रहेगा। इसमें आपकी एज क्राइटेरिया वो अठारह से पच्चीस ईयर रहने वाला है। इसमें आपका टेंथ पास होना ज़रूरी है। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे ट्रेडमैन मैट के लिए, जिसमें आपकी चार पोस्ट रहने वाली है। इसमें आपका एज क्राइटेरिया वो अठारह से पच्चीस ईयर रहने वाला है। इसमें सिंपली आप टेंथ पास यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपके पास डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है तो आपको इस भर्ती के दौरान प्रेफरेंस वो यहाँ पे दी जाएगी। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे वार्ड सहायिका के लिए, इसमें आपकी टोटल सोलह पोस्ट है वो यहाँ पे रहने वाली है। इसमें आपकी जो एज क्राइटेरिया वो अठारह से पच्चीस ईयर रहने वाला है। इसमें सिंपली आप टेंथ पास यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे वाशरमैन के लिए, जिसमें आपकी टोटल चार पोस्ट रहने वाली है। इसमें आपका जो एज क्राइटेरिया रहेगा वो अठारह से पच्चीस ईयर रहने वाला है। इसमें सिंपली आप टेंथ पास यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ ही आपको कपड़े धोने का नॉलेज भी होना ज़रूरी है।
आगे हम बात करते हैं यहाँ पे हेल्थ इंस्पेक्टर की, जिसमें आपकी टोटल बारह पोस्ट है वो यहाँ पे रहने वाली है। इसमें आपका टेंथ पास होना ज़रूरी है, साथ ही आपके पास सैनिटरी इंस्पेक्टर कोर्स का सर्टिफिकेट भी होना ज़रूरी है। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे बार्बर की पोस्ट के लिए, जिसमें आपकी एक पोस्ट है वो यहाँ पे रहने वाली है, जिसमें आपका जो एज क्राइटेरिया रहेगा वो अठारह से पच्चीस ईयर रहने वाला है। इसमें सिंपली आप टेंथ पास यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। यदि आपके पास डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है तो आपको इस भर्ती के दौरान प्रेफरेंस है वो यहाँ पे दी जाएगी। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे place and date of examination की। आपका जो एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा उसमें आपको यह मेंशन कर दिया जाएगा। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे लास्ट डेट की। इस फॉर्म की जो लास्ट डेट रहेगी वो जिस दिन आपके एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिश्ड हुआ है उससे पैंतालीस दिन इस फॉर्म की लास्ट डेट है वो यहाँ पे रहने वाली है। इस भर्ती की जो पोस्ट जारी की गई है उनमें चेंजमेंट किया जा सकता है, वो भी आपको बिना नोटिस के द्वारा चेंजमेंट की जा सकती हैं। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इस फॉर्म के साथ अटैच करने होंगे। इस फॉर्म के साथ आपको आपका जो एजुकेशन सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट है, पीपीओ है, डिस्चार्ज बुक यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो ये डॉक्यूमेंट्स हैं, और आपका birth certificate, domestic certificate, nationality certificate, ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं आपको सेल्फ अटेस्टेड करके इस फॉर्म के साथ सेंड करने होंगे। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे आपको इस फॉर्म के साथ एक सेल्फ एड्रेस एनवलप भी सेंड करना होगा और साथ ही आपको सौ रुपये का पोस्टल ऑर्डर भी बनवाना होगा, वो भी S W C medical branch के फीवर में आपको यह बनवाना होगा। साथ ही आपको टू पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ भी आपको इस फॉर्म के साथ अटैच करनी होंगी, वो आपको अलग से अटैच करनी होंगी। फॉर्म पे आपको जो फ़ोटो लगेगी वो अलग यहाँ पे रहने वाली है। आगे हम बात करते हैं भी यहाँ पे आपका जो मेन एनवलप रहेगा उसको कैसे फिल करना है। मेन एनवलप पे ऊपर ही ऊपर आपको application for the post of, यानी किस पोस्ट से आपने अप्लाई किया उस पोस्ट का नाम भी आपको यहाँ पे लिखना होगा। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे आप प्रत्येक पोस्ट के लिए आप अलग से फॉर्म आपको अप्लाई करना होगा, यानी अलग-अलग पोस्ट के लिए आपको अलग-अलग फॉर्म यहाँ पे अप्लाई करना होगा। इस फॉर्म को आप हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इस फॉर्म का जो एड्रेस रहने वाला है, इस एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से यह फॉर्म सेंड करना होगा। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे इसका क्या सिलेबस है वो यहाँ पे रहने वाला है। इसमें आपके चार पार्ट है वो यहाँ पे रहने वाले हैं, जिसमें आपका जो फर्स्ट पार्ट रहेगा वो आपका रीजनिंग का रहने वाला है, जिसमें पच्चीस क्वेश्चन और पच्चीस ही मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे। सेकंड पार्ट रहेगा वो आपका जीके का रहेगा, जिसमें आपके पचास क्वेश्चन और पचासी मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे। थर्ड पार्ट रहेगा आपका इंग्लिश का रहेगा, जिसमें आपके पचास क्वेश्चन और पचासी मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे। फोर्थ पार्ट रहेगा आपका मैथ का, जिसमें पच्चीस क्वेश्चन और पच्चीस ही मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे। टोटल आपके डेढ़ सौ नंबर का पेपर है वो यहाँ पे रहने वाला है, जिसमें आपका टाइम ड्यूरेशन रहेगा वो टू आवर्स का यहाँ पे रहने वाला है।
आगे हम बात करते हैं यहाँ पे आपकी जो एज में छूट दी जाएगी वो अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से आपको अलग अलग छूट है वो यहाँ पे दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये आपका NOTIFICATION है वो यहाँ पे रहने वाला है। इस NOTIFICATION की जो पीडीएफ है वो आपको हमारे Telegram channel और WhatsApp group पे भी देखने को मिल जाएगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में बता सकते हैं या फिर इंस्टा आईडी पे भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं, जो कि आपको लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो comment करके ज़रूर बताना। ऐसे ही वीडियो जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, जिससे कि आपको आने वाली हर अपडेट ऐसे ही मिलती रहे। जय हिंद।